नमस्कार, आपके साथ मैं हूँ रेशम खान और स्वागत है आप सभी का N27 news में। लोकसभा चुनाव की तारीखों के ऐलान के साथ ही देश भर में सियासी बिगुल फूक गया है। वहीं हरियाणा में राजनीति सरगर्मियां बढ़ गई हैं। मनोहर लाल खट्टर के सीएम पद से इस्तीफा देने के बाद पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने हुंकार भरी है और उन्होंने कांग्रेस की जन आक्रोश रैली में कहा है कि अब केंद्र और राज्य सरकार बदलने का समय आ गया है। वहीं हुड्डा ने राज्य स्तरीय कश्यप सम्मेलन को संबोधित करते हुए कहा कि कोई भी समाज हो, उसे अपनी शक्ति का प्रदर्शन करना चाहिए। राजनीति में कश्यप समाज को पूरा प्रतिनिधित्व नहीं मिलता है। मैं आपसे वादा करता हूं कि सरकार में कश्यप समाज को भी पूरा हक मिलेगा। वहीं आपको बता दें कि उन्होंने वादा किया कि अगर कांग्रेस की सरकार सत्ता में आती है तो वह बुजुर्गों को मिलने वाली पेंशन छः हजार रुपये प्रति महीना कर देंगे। वहीं गैस सिलेंडर पाँच सौ रुपये से ज़्यादा नहीं होगा। और इतना ही नहीं, कांग्रेस नेता ने युवाओं के लिए खाली पड़े दो लाख सरकारी पदों पर भर्ती और गरीब परिवारों के लिए सौ सौ गज के मुफ्त प्लॉट योजना लागू कर उस प्लॉट पर मकान देने का भी वादा किया है। वहीं आपको बताते चले कि भारतीय जनता पार्टी यानी बीजेपी पर निशाना साधते हुए उन्होंने कहा है कि बीजेपी ने 10 साल की नाकामी छुपाने के लिए सरकार में सीएम बदल दिए। वहीं पूर्व सीएम ने कहा कि हरियाणा में बीजेपी और जेजेपी ने मिलकर चार साल तक राज किया और इसी दौरान प्रदेश बेरोजगारी, अपराध, नशे और भ्रष्टाचार में नंबर वन बन गया। इतना ही नहीं, सामाजिक प्रगति सूचकांक में भी प्रदेश सबसे असुरक्षित राज्यों में से एक बन गया है। जबकि 2014 से पहले हरियाणा खेल खिलाड़ी और रोजगार देने में देश अव्वल था। वहीं आपको बता दें कि पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने सरकार पर निशाना साधा और उन्होंने कहा कि बीजेपी ने 10 साल की नाकामी छुपाने के लिए राज्य में सीएम ही बदल दिया। तो अभी के लिए इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहे N27 news.
आप देख रहे हैं N27 News, पकड़ हर खबर पर।